नमस्कार मैं फिर आप सब के सामने उपस्तित हो गई हूँ सभी बढ़ों को मेरे प्रणाम चुरे को बहुत सारे प्यार आज जीन के बर्स्टी या मेरे जामनिवर्सटी या के स्पेशल दे उन सब के लिए मेरे देप से बहुत सारे शुपक्रावने अच्छा पहले मैं बता मेरे लिए तो मैं मुझे चारों बार लंच डिना लंच डिना रहसे करके खतम करना पड़ा बहुत टेस्टी बना था और मुझे सच में बहुत खराब लग रहा था कि मैं अरे भाई-लोगों को खिला नहीं पाई सो देखते हैं अगर कभी फिर मैं कैलकटा जाओंगी तो मै कैलकटा का मेरा कीचन इतना सेट अप नहीं है कि वहां तो कभी-कभी जाके हम थोड़ी दिन रहते हैं तो इतना सब कुछ शैद नहीं है फिर भी और उस दिन जैसे मैं बोल रही थी ना कि फेस्टिबल में हम लोग बहुत रिच खाए बहुत वराइटी बहुत मिठाई अभी तो मैं 10-15 मिट बला रेसीपी कुछ बनाऊंगी तो आज ऐसे बनाऊंगी जो 15 मिट भी नहीं लगेगा मैं स्वीच कॉर्ण सूप बनाऊंगी मैं एक्चुली और पहले बनाती है मतलब मैं किचिन में आहारील हो लाइट आफ हो रहे है बार बार पावर कट फिर अधनियाज कर पाऊंगी कि नहीं अभी थोड़ी दिर बाद लाइट आया और तब से अभी तक ठीक है तो होफुली प्रॉब्लम नहीं होगा तो अभी चलिए मैं शुरू करती हूं और आप लोगो दिखाते है तो देखिए स्वीच कॉन सूप बनाने के लिए ओविएसली स्वीच कॉन तो चाहिए तो मैं जितना ले आना वह आधा ऐसे रखा और आधा देखिए मैंने मिक्से में ले लिया कि इसको मैं पीस लोंगी और इसमें मैं वेजटेबिल्स दे रही हूं गाजर, कारोट और स्प्रेंग अनियान इसके लबा आप चाहा हो ना तो इसमें ब जाली बहुत अच्छा लगता है और इसके इलाबा मैं जब बनाओंगी तो बताते जाओंगी क्या क्या लगेगा तो पहले मैं इसको पीस लेती हूं फिर आप लोगों को दिखाते है थोड़ा सा पानी डाले तो पीसना भी आसान हो जागा है पीसने के बाद ये ऐसे स्मूथ पेस्ट आप प्योरी जैसे मंदर आप इसमें थोड़ा सा बटर दे दूंगी अपर उसमें मैंगी जिंजर और गार्लिक तो फोड़ा सा गार्लिक का स्मेल आए मैं के ना गार्लिक बहुत पसंद है तो मैं कोशिश करतो है चीज में और कुछ रोड़ा हूं तो फोड़ा गार्लिक करते हैं इसमें मैं वह फीसा हुआ शुटकॉन थोड़ा ज्यादा पानी के साथ डाल भी और इसको ना अच्छे से उबाल आना चाहिए थोड़ा सा मेरे मिक्सी में है और थोड़ा पानी डाल के उसको देखिए उबाल आ गया ना और यह थोड़ा थोड़ा ज्याद आ रहा है जैसे हम लोग दाल में से भी करते है ना वैसे पॉसिबल यह ज्याद थोड़ा थोड़ा निकालके इसे उठा के हम फैक देते हैं थोड़ी दिर उबालने के बाद इसमें हम जो अखा मतलब पूरा जो कॉर्ण था होल कॉर्ण जो रखा था स्विट कॉर्ण वो डाल देंगे और जो भी वेजटेबल सब डालना चाहते हूं वो भी इसमें मिला देंगे ज़ लादें हुआ होग्स तरस अल्प नड़ी देंगे तन्याद के लादें बानी डालेंगे और फिर इसको अच्छे से उबालाने देंगे इसमें चमच नमत और दो चमच शक्कर चीनी डाल देंगे तो थोड़ असा तो मिठा चाहिए अच्छा लगीगा कॉर्ण से भी होगा पर थोड़ असा चीनी डाल देंगे और इसको हिलाते रहेगा और देखिए यह बैसिकली क्लियर सूप बन रहा है कुछ लोग ना इसमें कॉन स्टार्च आरा रूट ऐसे मिलाते है जो मैं नहीं मिलाओंगी क्योंकि अल्रेडी कॉन मैंने पीस के दिया तो एक्दम पानी के जैसे क्लियर तो नहीं है आप देख सकते हो थोड़ा बहुत तेसमें इसके बाद भी अगर किसी को बहुत थीक पसंद है चाइनीज सुटन सालवर मंचोरियन सुप चैसे होता है थोड़ा थीक तो उस ताइब के अगर आगर किसी को बनाना है तो आप इसमें थोड़ा सा कॉर्ण फ्लावर खंडा पानी में खोल के या अरा रूट जो भी है खंडा पानी में खोल के आप दे सकते हो जो मैं नहीं तो इसको अभी थोड़ी देर उबालने देंगे फिर लास्ट में इसको इसमें थोड़ा समय बटर और ब्लैक पेपर पाउडर मिलाओंगी तो सूप तैयर हो जाएगा पर उसकी बाद मैं थोड़ा सा एक चीज दिखाऊंगी पहले बन जाए फिर मैं दिखाते तो थोड़ी दिर और उबालने के लिए छोड़ देते देखिए सूप रेडी हो गया इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो बहुत जादा बॉयल होना चाहिए स्वीट कॉर्ण भी हम थोड़ा सा माइक्रोड में करके खाते हैं कैरोट और स्प्रिंग ओनियों तो इसे सालड में भी खाते हैं तो बहुत ज्यादा करने के जरूरत नहीं है और सूप का टेक्शे भी देख लीजिए आप कितना कालर्फुल भी हुआ है तो सूप इस रेडी ब्लैक पेपर पाउडर दे लिए अपने हिसाब से दीजिए आपको कितना टेस्ट कैसे लगते अच्छा लगते हैं अच्छा लोग ना इसको इसमें स्वाइश चिली सॉस यह सब भी डाल सकते हो पर मैं नहीं डालती हूँ मैं जितना हो सके नाच्रल और मुझे लगता है बटर और ब्लैक पेपर अगर सूप में दिया जाना गरम तो बहुत अच्छा होता है अच्छा अभी ना जो लोग वेजडेडियन है वो लोग तो यह सूप रेडी मैं अगर जो लोग एक खाते हैं उनके लिए यह सूप को अभी मैं आधा कर लेती हूँ और फेट आधा पोर्शन में मैं दिखाती हूँ मैं इसमें थोड़ा सा एक मिक्स करूंगे दिखिए मैं आधा सूप बॉल में ले लिया है और अधा कड़ाई में है तो इसमें मैं अभी अंडर मिक्स करूंगे इसमें अच्छे से बीट कर लेंगे और मैं इसमें कुछ ने मिला रही हूँ कि नमक अमक सूप में है और सूप टेस्ट करने के बाद एक फायदा है कि आप अपने ही साथ से नमक ब्लैक पेपर सब कुछ मिक्स कर सकते हो या मैं एक बात बोलू कि शायद कुछ नो बोलेंगे एग वाइट डालो योग का जरूरत नहीं है अब रेस्ट्रोइन में ना बहुत कुछ हो सकता है अगर अगर आप रात को मैं बना रही हूं मतलब दिनर तो फिर वह एक योग आप क्या करोगे तो घर के मुझे असल लगता है घर की साथ सो होना चीए और आप लोग को पता है मैं तो अपने सुविदाथी साथ से करती आप लोग को पता है कि मैं अकेली करती हूं तो अगर मैं एक हाट से इसमें एक मिलाओंगी एक हाट से हिलाओंगी तो कैमेरा पकरना मुश्किल है तो मैं कोशिश किया स्टैंड पे रखके आप लोग को थोड़ा सा दिखाओं तो जब अंडा मिलाएंगे ना एक चीज़ ज़्यान रखे कर कि इसको हिलाते रहना चाहिए और उपर से थोड़ा थोड़ा अंडा डालना है एक ही मैं डाल गी हूं अप्राइब तो खुट थे रहना है वाँ बना तो मुटब थोड़ा थे लाग थे लाँ रहना है रहना है इसको अबिस्टेश एखे कि वाँ अब इसको भी मैं शुप बोल में डालके फिर आप लोग को दिखाती हूँ अब देखिए दोनों एक साथ मैं दिखाती हूँ एक तू एक तम ट्लियर है दिखिए ये ऐक लिए चुप है और इसमें मैंने में वेजटेबल्स क्योंकि ज़्यादा डाला है आप भी ज़ादा ढालें तकि बच्चों के लिए ना इस तरह सो बेजिटेबल भी खालेंगी, देखे, you can see this is clear soup and this is with egg, so texture में भी फरक्त दिख रहा है, taste में भी फरक्त होगाई दोनों का, so I prefer this one and soup का एक फादा क्या है, मानिए नमख कम हुआ आप डाल सक्षायों मानिए आपको ब्लैक पेपर आट चेहिए आप डाल सक्षेयों आपको जैसे मैंने कहा थोड़ा सा बीनिगर या स्वैसास या चीली स्वसा अपको मीक्स करना है वाप कर सकते हो और तो यू यू पर बना के गरम गरम सूप पी लीजेगा ज़रूर आप लोगोंने मैंने मतलब जैसे मैंने बोला पनरामनित में लगा बहुत इजी बहुत हेल्दी और बच्चों के लिए तो स्पेशल बहुत अच्छा है बनाएं और जैसे मैं बहुत हुना हर चीज रेस्टोरेंट जैसा सोच के क्यों बनाना है घर में बना रहे ना तो घर के जैसे सोच के बनाना मुझे ऐसा लगता है यह मेरा सोच है अधो संदा नहीं आएं आपको रेस्टोर जैसे बनाना है वो आपसके साथ स्वास मिलाइए जैसे मैंने कहा अग्वाद का फाइदा यह थोड़ा कम होँए नमक कम हुआ ब्लैक पेपर क्रम होगा तो बाद में भी आराम से मिक्स कर सकते हो या भी नीगर सो आसा यह सब्सक्राइब अपने लिए बना रहे तो जिस तरह से सुभिधा होगा उस तरह से बनाना ही सही है मुझे ऐसा लगता है तो चलिए आज अल्रेडी तो यह लाइट के चक्कर में लेट हो गया तो अभी फटा-फटा हम लोग डिनर भी कर लेते हैं सो माई चैनल शेट सप्लाइब विद मॉली लाइक करिएगा शेट करिएगा सबस्क्राइब नहीं कर लीजेगा और कॉमेंट तो जरू करना मुझे बहुत अच्छे लगता है आप लोग को कॉमेंट पढ़ना चलिए बहुत चल्ब फिर मिलेंगे आज इतना है तमश्कार